यह तो यहीं पर छोड़ दिया है इसने साथी के कमान के पास और वाइस साथ ने मेरे साथ आभी सेल्पी ली है और में यह जाओज शक्ती एरलंड बहुत ही गहरी खाई है और वहाँ नीचे से एक नदी आती हुई गुद मॉर्निंग दोस्तों साथी विलेज में दुसरे दिन की सुभ़ का स्वागत है आपका आज सुभे रेडी होके जल्दी में ब्रेटफास्ट करने के लिए आगया तो आज भी देखें ब्रेटफास्ट करने के लिए बहुत सारा खाना यहाँ पे रखा हुआ है दो यह शक्कर यह जाम यह कुकीज वहाँ पे कुछ ड्राइब फूट्स और स्वीट है और यहाँ पे शायद बड़र है यह और यह ब्रेट्स जो यहाँ पे नॉन कहते हैं वो यह है इसे काटके रखा हुआ है काफी बड़ा होता है तो इतना हेवी ब्रेटफास्टों मैं नह इतना खाऊगा बिस्कुट भी नहीं जाएगे क्योंकि कल में एक बिस्कुट खाया था यह जो बिस्कुट है तो ठीक लगा बट सुबह समय इतना जाएगा ने और एक बुरी बात मेरे साथ ही होगे कि कल रात को हमने काफी मुश्किल से टैक्सी बुक की थी वो भी उसने थोड़ी देरे बाद मना कर दिया साड़े चार हज़ा टेंगे मांगे थे लेकिन बाद में उसने मना कर दिया कि नहीं हो गया तो मुझे अभी यहां से ग्रेट पाश्ट करके रोड पे जाके फिर हिचाइक करके वापिस उच चौराय पे जा रहा होगा जहां से में तो साड़े साथ सोबे के बज़े है आठ बज़े तक निकल जाता हूं मियास कर दिया है मैंने चेक आउट और उस होस्ट ने मेरे मदद की बहुत ही जैसे मैं होमस्टे से बाहर निकला तो उन्होंने एक मेरे लिए गाड़ी रोकी जो बड़ी बस है यह तो बस से कहा कि इन अब देख से कमान के पास चलके भी आ सकता था कि वहांसे जो रोकता है यही से यहां से रोक नियोंगी गाड़ी और क्या होगा अलग ठेक है जो भी मदद की हो बड़ी है मेरत लिए यहां पर ग्यास टेशन है यहां पर गाड़िया रुख सकती है या फिर हाँ काफे गाड़िया जा रहे हैं उस तरफ से आ रही है साटी के कमान के पास अभी रुक्य में हिचाइकिंग करूगा गाड़िया रुकने के कोशिश करूँगा कि मुझे आगे तक छोड़ दे या फिर अलमाटी तक जा रहे है तो फिर तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा और यहां पर इस तरफ दिखिए उस तरफ जो रिवर है व पानी होगा बड़ी नदी है चोटी भी नहीं कैमेरे में कितनी दिख रही यह तो समझ नहीं आएगा मगर है तो बड़ी रिवर है तो आप पता नहीं दो तीन गाड़िया गही अभी यहां पर जब मैं चलके आ रहा था उस तरफ से तो मैं उस तरफ था इसलिए उन्हें न ट्राय करता हूँ होप के रुख जाए तकरिपन 15-20 मिनिट रुकने के बाद एक भाई साब ने डेक्सी रोक दी और आगे तक मुझे छोड़ देगे तो ऐसे करते करते आज भी जाना होगा आगे कुछ गाड़िया रुकेंगी तो कुछ रुकेंगी रही ऐसे तो होता ही है सफर में तो अभी आगे कहां तक जा रहे है यह तो मुझे पता नहीं उन्होंने कहा है कि जो भी जगा का नाम है मुझे तो बिल्कुल नहीं समझ में नहीं आया मैंने कहा हाँ भाई छोड़ दो वहाँ पे उन्होंने कहा कि वहां से आलमाटी को आपको मिल जाएंगे गाड अच्छा हुआ है कि इतने दूर से कोई आया है और यहां पर भूम रहा है तो सर ने मुझे यहां जलांश तक छोड़ा यहां से मुझे आगे तक जाने के लिए जो जो चोहरा है वहां नजदिक है तो रखमत सर फोर अप्तों स्टॉपी एर रखमत लिए अच्छा हुआ यहां तक छोड़ दिया जलांश तक इस गाओ का नाव है जलांश यहां से तो काफिस सारी गाडिया वो इस तरफ से भी आएगी और इस तरफ से भी आ रहे है इस से भी गाड़ी आ जाए और मुझे लिफ्ट देने तो बहुत अच्छा हो जाएगा इस तरफ से जा रहे हैं मतलब वहां से मुझे जाना होगा गया स्टेशन बंद पड़ा है यह चालू है पता नहीं चल रहा है कि यह जो हड्स है यह रेस्टारेंट है छोटे-छोटे जैसे अपने यहां होटेल होते है व्योंसे यहां पर है इस तरह की से बनाया गया है क्योंकि स्नो के टाइम पर गर्मी रहती है इस होटेल में कि इसने तो मना कर दिया है कि वेट करना होगा क्योंकि साते में भी 15-20 मिनट वेट किया एक गाड़ी तो रुख गोई यह जो मेरे पीछे जो होटेल है वहां पे कुछ लोग खड़े है उन्होंने जैसे कोई एलियन देख लिया वैसे मुझे देख रहे है वहां से पहले एक मोतरमा आई उसने कुछ कहा उन लोगों से तो पांचे लोग यानि उनके फैमिली में जितने भी थे वहां पर सभी आके मुझे देख रहे थे पता है क्या देख लिया अब यह कार आ रही है लाइट लगा के इसे रोपकर देखता हूं कि नियत कि भाइबाय कर दिया इसने तो एक मेरे साथ इतिफाक यह हुआ कि कल जो कॉलसाय लेक से मुझे सातिय तक जिसने छोड़ा था वही लोग मुझे आज यहां जलाशन में मिल गए और उन्हेंने गाड़ी रोक दी काफी दिर में रुका था तकरीपर एक घंटा भी रुका था लेकिन कोई नहीं रुक रहा था इनको हाथ किया रुक गए तुरंट क्योंकि कल की पहचान थी तो रुक गए आगे तक मुझे छोड़ देंगे यह लोग जाने वाले हैं आगे पिट आज़ कुट्राज नहीं पिढू हैं वाधे उट स्थाज़ हैं दो दोन कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो और एक बात अच्छी यह रही थी उन लोगों के साथ जो मैं आया तो मुझे यह ब्लेक कैनियं भी देखने को मिल रही है क्यूंकि आगर मैं कुछ कोई कार से जाता तो यहां आने का मुझे मौका नहीं मिलता जो भी होता है अच्छे करी होता है और जो भी होने वाला है यह सब लिखा हुआ है यह कैनन बिल्टू में देख नहीं पाता क्यूंकि अगर कोई टेक्सी होती है तो सीदे अलमाटी चले जाती दूसरे रास्ते से यह कोई दूसरा रास्ता है जो में परसो आया था, वो नहीं है, ये अलग रास्ता है काफी सारे सेला नहीं आया है, बाए बस से I'm Julian, am I right? Sorry? Julian Julian? Your name name is? Isabel Isabel, Isabel Your name Julian? No, no, Shakti Oh right, from the... Yeah Isabel Yes, and Mark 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 Now it's beautiful Yeah, that's the one That's the one Very cute I can see this logo Otherwise I can't see this place And I can't see this place Without looking, it will go from here By the way I wanna enjoy Without looking, it will be very rare It is very, very rare Jon जहां से हम लोग आये हैं वहां पर पूरा ग्रास लैंड था और काफी सारे वहां पर होर्स पाले हुए थे लोगों ने जो कि बहुत बड़े-बड़े लैंड थे और वहां से आने के बाद यहां पर देखिए पूरा पीचे की तरफ डेजर्ट है अब डेजर्ट जैसा है पूरा पीचे की तरफ और यह कैनियन और उसके नीचे बहती हुई नदी ये खुबसूरत नजार आए बहुत ही मैं बहुत ही शुक्रिया आदा करना चाहता हूं मार्क का और इसावेल का जो कि उन्होंने मुझे लिफ्ट दी और यहां तक लाया उनके बगर यह मुंकिन नहीं था मैं तो सिधा अलमाटी जा रहा था यह बिना अगर देखे चला जाता तो क्या मतलब था यह निचे जो रिवर थी वह चैरिंग रिवर है जैरेंग रिवर और इस जगा का नाम है बलैक कैनियों और नीचे से काफी गहरी कैनियन थी और उसके नीचे से बहती हुई रीवर इ कुछ आके देखने को मिलेगा या कहीं हाइवे मिल जाएगा इसावेल और मार्क मुझे छोड़के यहां पर चल गए नीचे ग्रैट ग्रैंड केनियन देखने के लिए मैं यहां पर जो चौरा है इसी की बात कराता हूँ यह रोड वही है कोई दूसरा रोड नहीं है तो यहां मैं देख्यूंगा कोई टैक्सी मुझे मिल रहे है क्या अलमाटी के लिए स्क्वेर पर आके जान में जान आई वरना मैं तो साथी में सोच में पढ़ गया था कि यहां तक मैं कैसे पहुचूंगा आ तो गया यहां तक अब यहां से टैक्सी बिनला कोई बड़ी बात नहीं यहीं मुश्किल तो नहीं है टैक्सी को ताम बोलते हैं ताम है कजक में थोड़ी बहुत रशियन बहुत ही थोड़ी आ रही थी उसका मुझे यहां पर काफी फाइदा हुआ इस कजाकिस्तान में कुछ वर्ड है जो यह लोग अच्छे तरह के से जानते हैं इनको रशियन तो आती ही है किसे रोकी क्या करो एक गाड़ी रुकी है कौता में शेरिल टाक्सी ही है क्या अलमाती अलमाता वजल कर जाद में बेच बैक पेसे बागे गाई एफ दो पतलई ना इसकाए मैं अंदर जाओ अच्छा हुआ इन लोगों ने मेरे लिए गाड़ी रोग दी वरना में तो सोच में पड़ गया था कि क्या होगा अभी इस चोहराय तक आप आजाओ यहां से आपको डेफिनेटली गाड़ी मिलेंगी नी मिलेंगी क्योंकि अंदर से यहां तक आने के लिए गोड़ा सा मुश्किल है मगर एक बार यहां पर आ गए तो आलमाडी के लिए यहां से काफी सरी गाड़ी आ जाती है और कोई आपके पास अगर देख लेगा तो खोदी पूछेगा कि कहां जा रहे हो पहुच गया हूँ अलमाडी सायखत बस स्टेशन पर जहां मैं आया थ तेंगे दिये थे पांच मांग रहा था तो मैंने का में पांच तो नहीं देने वाला फिर 4,000 भान रहा था मैंने का मैंना जाते समय दीए तो आब ही थी सिंए खे दिए पहले हस्टल में जाके बैग रखके फिर ग्रिंद बजार जाओंगा वहां पर मैंने केप सी देखा था तो पर यह खाना आज केप सी में खाऊंगा